गुद मोरिंग स्टूदेंट्स तो आज हम क्लास 12 की सेकेंड डिसकस करेंगे नेम सोल्विजन उसमें एक टोपिक आता है मैथर्ड्स टू एक्सपेस दी कंसंट्रेशन यहीं की कंसंट्रेशन को एक्सपेस करने के मैथर्ड्स हैं बहुत सारे तो आज हम उनको वन बाई डिस डिसकस करेंगे तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले अपने चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहें चलो स्टार्ट करते हैं मैथर्ड्स टू एक्पेस दी कंसंट्रेशन फैस्टो फॉल आता है कंसंट्रे अमाउंट ओप सोल्यूट परजेंट इन गीवन सोल्यूशन और सोल्वेंट यहीं की दिये के सोल्यूशन या सोल्वेंट में कितना सोल्यूट परजेंट है यह बताना क्या कहलाता है कंसंट्रेशन कंसंट्रेशन को एक्पेस करने के बहुत सारे तरीके हैं नियुक्त मेताब आता है पर्षंटेज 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 मिन्स कि अमांट ओप सॉल्ड या काओ मास ओप सॉल्ड परजैंट इन हैंड़ पार्ट्स ऑफ दी शोलिज़ां मास भी हो सकता है वोल्यूम भी ऊशकती है मैंने कि 100 parts of the solution में present है तो percentage तो को 100 पी होता है तो percentage को तीन त्रीके से express करते है मास परसेंट मास परसेंट W by W एक होता है Volume percent volume percent V by V और एक होता है मास by volume percent Mass by volume percent W by V अब द्यान से सुना बहुत सिंपल सी definition बता रहे mass percent का मतलब mass of solute in gram present in 100 gram of the solution आगे w का मतलब gram और पीछे भी w means gram किसका last वाला solution का यूज़ करेंगे और पहले वाले term solute के लिए यूज़ करेंगे तो definition क्या होगी mass of solute in gram present in 100 gram of the solution mass of solute in gram present in 100 gram of solution बड़े सिंपल सी में ये definition है किसी solute का mass gram में 100 gram solution में कितना present है next है volume percent v by v तो शुरुआत वाली किसकी term होती है solute की और last वाली किसकी होती है solution की तो यहाँ volume की बात चल लिए तो आपके देंगे कि volume of solution in ml present in 100 ml of the solution तो चलो बताओ इसी की definition बड़ाओ volume percent को बताओ तो वोल्यूम पर्सेंट की हाँ definition लिख देते हैं बताओ volume percent में क्या आएगा volume percent में आएगा volume of solute volume of solute in ml क्योंकि small level पर ले नहीं है अपने को ml present in 100 ml of solution के लिए मैंने बताया था कि fast वाली किसके लिए होगी solute के लिए और दूसरी किसके लिए होगी solution के लिए तो volume of solute in ml present in 100 ml of the solution mass volume बताओ fast किसका होता है solute का तो solute mass of solute in 100 ml of the solution तो बताओ कि क्या हो गया mass of solute in gram present in 100 ml of solution ठीक है बैक तो mass percent का next रम फार्मूला करेंगे तो बताओ यह फार्मूला क्या होगा mass percent का definitions तो इनकी हो गई है mass percent का फार्मूला बताओ यह जल्दी से mass percent का फार्मूला से भी का फार्मूला करेंगे definition आप कर चुके हो तो उपर क्या है solute का mass तो गया mass of solute in gram mass of solution multiply hundred हो गया जी solute का mass gram में total mass of the solution multiply hundred hundred तो सभी में multiply होना यह है क्योंकि percentage है तो हेंड़ पे आती है अब आती ही volume percent अब की बार mass की बज़ए volume लिख दू तो क्या हो गया volume of solute volume of solute in ml upon volume of solution multiply hundred next ही क्या होगी यहां से बताओ खुद ही पता लग जाएगा यहां w means mass mass of solute mass of solute in gram upon नीचे वी है तो क्या हैगा volume of solution multiply hundred के लिए तो percentage में क्या होगा handed parts of the solution लेना है w by w में दोनोई चीज़े gram में आएगी मलब mass आएगा और वो gram में volume ml में use करेंगी और यह mass by volume में क्या करेंगी mass of the solute in handed ml of the solution ठीक है next method कर लेते है molarity molarity denoted by capital M definition क्या होगे हैं? बहुत simple सी definition है number of molds of solute number of molds of solute present in one liter of the solution present in one liter of the solution तो इसका फार्मूला क्या होगा? उपर number of molds of solute निचे volume of solution in liter यहाँ volume लिटर में होनी चाहिए यदि लिटर में नहीं है तो बनाएंगे अच्छा कई बार क्या होता है इस फोरम में नहीं दिया होता जैसे कि हमें number of molds नहीं दिया होते तो हमें बनाने पढ़ेंगे number of molds number of mold solute का क्या होगा? किसी का भी number of molds क्या होता है? उसका mass in gram upon molar mass तो यह ट्रम हमने किसके लिए लिखी है? Mols of solute के लिए क्या mass of solute in gram upon molar mass अब solute के लिए हमेशा दो या भी यूज करते हैं क्योंकि solution में पहला component solvent माना जाता है और दूसरा component solute माना जाता है तो solute के लिए 2 या भी यूज करते हैं जर्नली और solvent के लिए 1 या A यूज करते हैं तो बात यहां solute की चल लगी है तो यहां हम to use कर लेंगी अच्छा है इसका volume of solution liter कई बार volume ml में आ जाती है तो ml का liter में change करेंगे और liter में change करेंगे तो यहां से 1000 से divide करेंगे वो जो 1000 से हम divide करने वाले हैं वो ही 1000 उपर multiply हो जाएगा तो इस तरह से 1000 उपर चला जाएगा वोल्यूम जब milliliter में आए तो ही 1000 करना है यदि वोल्यूम लिटर में है तो 1000 का कोई मतलब नहीं रहता 1000 किसलिए किया जाता है milliliter को लिटर में convert करने के लिए ठीक है जी तो यह formula बड़ा ही simple सा molarity का हो गया अब बतिए इसकी unit क्या होगी unit यहां से आ रही है उपर दे रखा है moles नीचे दे रखा है volume of solution लिटर तो इसकी unit होगी mole per liter अच्छे यह बताओ यह temperature पे depend करेगा की नहीं temperature पे depend करेगा की नहीं तो देखो जिसमें volume आती है जिस method में volume involved है तो वो temperature के साथ change होने वाला है क्योंकि जैसे temperature बढ़ाएंगे volume भी बढ़ेगी और जैसे volume बढ़ाएंगे तो molarity decrease होकर के आएगी तो यह temperature के साथ किस तरह से change होती है as we increases the temperature volume increases और जैसे volume increase होगी molarity decrease होकर के आएगी तो हम क्या कहेंगे temperature के साथ जैसे temperature increase करते है temperature increases temperature increase molarity decrease molarity decrease हो जाएगी ठीक है भाई next method क्या है इसका next method molality molality denoted by small m ध्यार से देखना difference क्या है देख रहे हो molality तो यह तो पहले line तो as it is number of moles of the solute number of moles of solute number of moles of solute present in one kilogram of solvent तो क्या difference मिला molarity और molality में ही भाई molality में तो one liter of the solution होता है जबकि molality में one kilogram of the solvent ठीक है तो इसका फार्मूला कर लेते हैं फार्मूला क्या होगा है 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 बतिए है है यहां से इसकी इसकी डेफिनेशन से फार्मूला पता लग जाएगा हमने रखाए number of moles of the solute present in one kilogram of the solvent तो molality का फार्मूला हो गया number of moles of solute upon mass of solvent in kilogram in kilogram देख सकते हो यह दे रखा है kilogram of solvent अब कई बार number of moles नहीं दे रख्यों होते हैं तो हमें बनाने पढ़ेंगे given mass upon molar mass to use कर रहे हैं क्योंकि two solute के लिए यूज़ करते हैं और mass of the solvent w mass of the solvent solvent के लिए one यूज़ करेंगे यदि यह ग्राम में है तो इस ग्राम को kilogram में convert करेंगे kilogram में convert करने के लिए 1000 से divide करेंगे तो वही 1000 क्या है उपर चला जाएगा और multiply हो जाएगा तो जब mass number of moles उपर दे रखाया मोल्स और निच्चे दे रखाया मास of solvent in kilogram तो मोल पर kilogram यह temperature पर depend करती है temperature पर depend करती है वती है क्योंकि इसमें कहीं भी volume नहीं आई पूरे फार्मुले में तो यह temperature पर independent रहती है temperature पर निर्वन नहीं करती यहनि कि independent of the temperature इंडिपेंडेंट of temperature क्योंकि इसमें मास involved हुआ है और मास temperature के साथ नहीं बदलता तो इसमें भी कोई changes नहीं आएंगे temperature के साथ कि नेक्स्ट कर लेते हैं कि नेक्स्ट है मोल fraction तो मोल fraction के बारे में क्या बतिए जल्दी से मोल fraction कुछ बढ़ा हुआ है तो बतिए बताओ फॉर्थ मेथड क्या है मोल fraction मोल fraction देनोटे बाई कैपिटल एक्स मोल फ्रेक्शन क्या कहता है नंबर ओफ मोल्स ओफ दैट कम्पोनेंट जो हमें दे रखा है जिसका हम मोल fraction निकाल रहे हैं नंबर ओफ मोल्स ओफ दैट कम्पोनेंट टू टोटल नंबर ओफ मोल्स ओफ सोल्यूशन द्यान से पढ़ना एक बार मोल फ्रेक्शन किसी का भी क्या होगा उस कम्पोनेंट के नंबर ओफ मोल्स आपकोन में पूरे सोल्यूशन के नंबर ओफ मोल्स अब माल लेते हैं solvent के number of moles उपर upon पूरे solution के number of moles, पूरा solution में दो ही तो component है, solvent और solute उसके number of moles जोड़ दो, solution के number of moles आ जाएंगे, इसको fast equation लिख दीजिए, solute का mole fraction क्या होगा, अब solute के number of moles उपर लिख दो upon पूरे solution के number of moles, equation 1 or two को add कर दीजिए, adding equation one and two, adding equation one and equation two, तो बत्य यहां कर लेते हैं, equation one or two को add करो, left side जोड़ी हमने, x1 plus x2, right side जोड़ो, n1, n1 plus n2 plus n2, n1 plus n2, यहां से L same क्या है, same है, तो L same आ गया, n1 plus n2, इसको इससे divide किया one आया, उपर multiply किया n1, इसको इससे divide करेंगे one आयेगा, उपर multiply करेंगे n2, आप क्या देख रहे हो, उपर वाली ट्रम वो निचे वाली ट्रम सेम है, तो कट गई भाई, इसको ऐसे कर लो, कट गई, one आ गया, तो बताओ, यहां से क्या है आपके समझ में, कि mole fraction solution का हमेशा one रहेगा, mole fraction of the solution is always unit, भले इसमें कितने भी component क्योंने हो जाए, चार हो जाए, पास हो जाए, लेकिन टोटल जो number of moles जोड़ें, mole fraction जोड़ें कि में में विशा unit आएगा, यहनिका x1 plus x2 is equal to 1.